नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। दिल्ली के सीएम स्पेशल कोर्ट में पेश आपका देश भर में प्रदर्शन। ईडी ने कहा सीएम ही साजिश करता। केजरीवाल छह दिन के रिमांड पर। एशिया प्रशांत की टॉप 500 हाई ग्रोथ कंपनियों में इकहत्तर भारतीय। आरबीआई के सरकारी कामकाज वाले दफ्तर 30 मार्च और 31 मार्च को भी खुलेंगे। आईपीएल में ओपनिंग मैच में चेन्नई सुपर किंग ने जीता। ब्रिटेन में प्रिंसेस कैट को कैंसर कीमोथेरेपी ले रही है। हिमाचल के तीन निर्दलीय विधायकों ने दिया इस्तीफा। एयर इंडिया पर 80 लाख का जुर्माना, नियम तोड़े थे। रूस में आतंकी हमला, 40 मरे। ब्रिटेन का हर छठा निवासी दूसरे देश में जन्मा, अमेरिका से ज्यादा अप्रवासी। पश्चिम बंगाल के सबसे ऊंचे स्थान में भारी बर्फबारी, 40 पर्यटकों को बचाया। पीएम को भूटान का सर्वोच्च सम्मान, भूटान को अगले पांच साल में दस हजार करोड़ की मदद करेंगे, मोदी जी ने कहा। तमिलनाडु में सुप्रीम कोर्ट की सख्ती के बाद राज्यपाल ने दिलाई मंत्री पद की शपथ। हेती में ऑपरेशन इंद्रावती शुरू, बारह भारतीय निकाले। पाकिस्तान में ईश निंदा की दोषी महिला को उम्र कैद। न्यूयॉर्क में अवैध संबंध जल्द कानूनी तौर पर मान्य होंगे। सीएए में मुस्लिमों को जोड़ेंगे, टोल हटाएंगे, नीट खत्म करेंगे, किसानों को पेंशन, अन्ना द्रमुक ने कहा। मेघालय, मणिपुर और नागालैंड में क्षेत्रीय दलों को समर्थन देगी भाजपा। गुजरात में कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता रोहन का इस्तीफा। यूपी में मदरसों के दो लाख बच्चों को सामान्य स्कूलों में पढ़ाने के आदेश। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।